You are attending Computer Coding Class तो देखिए सबसे पहले हम हमारा जो Instagram एकाउंट है उसको एप में ओपन कर रहे है तो देखिए यह मेरा Instagram एकाउंट है इसको हमको पर्मानेंटली डिलीट करना है तो यहां टॉप में राइट में देखिए आप यहां पर तीन बटन से इसको क्लिक करेंगे तो नीचे देखि हमेंट है help center तो हम help center पर क्लिक करेंगे फिर यह मांग रहा है open with क्योंकि Instagram एप पे तो कोई भी डिलीट करने का option नहीं होता है यह होता है Instagram वेब पर तो हमको इसी को किसिन-किसी ब्राउजर पर open करना पड़ेगा तो देखिए मैंने यह Chrome browser select किया है अब देखिए यह help center खुल मेनेज में देखिए यहाँ पर आपको help center में दिख रहा है delete your account तो delete your account पे click करेंगे अब यहाँ पर delete your account में देखिए second point लिखा हुआ है how do I delete my Instagram account इसके उपर जाके click करेंगे इसके बाद देखिए नीचे की side आएंगे तो यहाँ पर देखिए एक point लिखा हुआ है go to delete your account इसक Instagram app खुलेगा इट मेंज यह आपका जो आपका Chrome browser है उस पर एज वेब application open होगा तो यहाँ पर आपको username और password डालना है अगर आप भूल गए हैं तो यहाँ पर forget password दिया हुआ है इसके थ्रूँ आप recover कर सकते हैं इसके लिए आपको आपका mobile number email address कुछ पता होना चाहिए यह हमारा यूजरनेम और password डाल रहे हैं तो देखिए हमने यहाँ हमारा यूजरनेम डाल दिया है और password भी डाल रहे हैं कि यह हमने इसको डाल दिया है तो देखिए यह Instagram का wave open कर रहे हैं हम लोग यह देखिए delete का page open हो गया है delete your account और इसमें यह region पूछ रहा है आप कोई भी region select कर सकते हो मैंने कर लिया something else इसके बाद आपको password एंटर एक बार और करना पड़ेगा यह password डाल दिया है इसके बाद आपको delete computer coding class देखिए लिखा हुआ इस पर जैसे मैं क्लिक करूंगा यह पूरा one month लेगा और एक मन्त के बाद मेरा यह account delete हो जाएगा इस तरीके से आप Instagram account को delete कर सकते हैं अगर आपको यह topic पसंद आया तो हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करिए धन्यावाद जरू सब्सक्राइब कर दो